दोस्तों आज हम समझेंगे Keloid के बारे में कि Keloid क्या होता है, क्यों बन जाते हैं, किसको ज़्यादा बनते हैं, कैसे बचना है, पॉसिबल मेडिकल allopathic treatment क्या हो सकता है। तो वीडियो को आप पूरा देखें संपूर्ण जानकारी के लिए। तो शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे Keloid की बात कर रहे हैं तो पहले समझो आप hypertrophic scars की कि भाई hypertrophic scars क्या होते हैं। जब भी किसी व्यक्ति को टाँके लगते हैं तो उसके टाँके वाली जगह थोड़ी सी उभरी उभरी सी हो जाती है, ठीक है। तो वो तो हो गया स्कैर, लेकिन यही सेम इंजरी किसी भी सर्जरी के द्वारा अगर गोल गोल सा बन के उभर जाए या बड़ा सा ऐसा गट्टा टाइप का बन के रह जाए, वो दिख रहा है, तो वो उसे बोलते हैं Keloid. तो ये Keloid होते हैं। ये क्यों बनते हैं? जब भी कभी स्किन के अंदर इंजरी होती है तो स्किन अपने आप को जोड़ने की कोशिश करती है, जोड़ने की कोशिश करती है तो क्या होता है, वहाँ पे कोलेजन का निर्माण होता है। कोलेजन एक फाइबर्स होते हैं, ये बनते हैं, तो जाहिर सी बात है स्किन जुड़ जाएगी। लेकिन यही कोलेजन कई लोगों में ज़्यादा बनते हैं, कई लोगों में कम बनते हैं। तो जिन लोगों में ज़्यादा बनते हैं तो उनको Keloid, Keloid की समस्या देखने को मिलती है। अब ये ज़्यादा बनना कम बनना ये दो फैक्टर्स पर निर्भर करता है कि भाई कोलेजन ज़्यादा कब बनेगा। एक तो कंडीशन है जेनेटिकल, किसी किसी का बोलना चाहिए कि ब्लड में ऐसी क्वालिटी है कि भाई उसके कोलेजन ज़्यादा बनता है। दूसरी ये है कि भाई इन्वायरमेंटल, कई कंट्रीज़ में ऐसे लोग हैं, कई जगह पे ऐसे एनवायरनमेंट है कि वहाँ पे कोलेजन ज़्यादा बनने लगता है, ठीक है। तो ये दो मेन कारण है। अभी समझते हैं कि इसके लक्षण कि भाई ये क्यों चिंता का विषय है। वैसा तो कोई दिक्कत नहीं, आपने सर्जरी कराई थी तो ऐसा सब बन के रह गया गोल गोल, लेकिन लक्षण क्या हो सकते हैं इसमें? क्या हो, ये उभरा हुआ रहता है, दिनों दिन थोड़ा थोड़ा बढ़ने लगता है, रेड हो सकता है, ब्लैक हो सकता है, हल्का सा डार्क हो सकता है, गहरे कलर का हो सकता है। ये Keloid इतना ज़्यादा नुकसान नहीं देता, लेकिन कई लोगों में ये दर्द भी करता है, दबाएंगे तो दर्द करता है, लोगों को अच्छा नहीं लगता, ऑकवर्ड सा लगता है, इससे आदमी इससे आराम पाना चाहता है। इसमें दबाने से पेन होता है, हल्की हल्की खुजली होती रहती है, ये Keloid होता है, ये कोई मतलब का नहीं है, ठीक है ना। अभी समझते हैं कारण, डायरेक्ट कारण क्या होते हैं Keloid होने के। तो देखो भाई, इतना तो समझ में आ गया आपको कि कोलेजन बनते हैं, कोलेजन ज़्यादा हो रहे हैं तो वो Keloid बन गया। लेकिन किन कंडीशंस में, अगर किसी की सर्जरी हुई है, कोई भी सर्जरी हो, माइल्ड हो, मेजर हो, कैसी भी हो, सर्जरी के बाद टाँके लगे हैं या बोलना चाहिए कोई ऐसी छोटी मोटी चोट आ गई थी तो वहाँ पे असर लग गया। वैक्सीनेशन, टीके लगते थे पुराने समय में, बहुत हैवी मतलब वैक्सीनेशन होता था बड़ी सुई से, तो आज भी कई पुराने लोग हैं तो उनके बने रहते हैं हल्के हल्के से। अब वो इतना बड़ा नहीं होता लेकिन होता है, Keloid होता है। उसके अलावा ट्रामा, कई लोगों को बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट हो गया है, कई जगह पे ऐसे बड़े बड़े चोट लग गई हैं तो वहाँ पे घाव सूख गया तो वहाँ पे Keloid बन के रह गया, ठीक है। तो किसी भी तरह का कई लोग टैटू बनवा लेते हैं, ये भी है, टैटू बनवाते हैं, प्रेशरिंग करवाते हैं, आँख नाक कान बाल छेदवाते हैं, नाकों में छेद करवाते हैं, तो उन कंडीशंस में भी ये बन जाते हैं।
अभी बात आती है कि टिप्स कि क्या किया जाए कि ना हो। टिप तो ये है कि भाई आपको पता होना चाहिए कि आपके शरीर में ये समस्या है कि भाई आपको कोलेजन ज़्यादा बनता है तो आपको keloid होने का खतरा है, तो आप पहले ही याद रखो। तो यह है कि भाई आप ऐसी जगह पे मत जाओ जहाँ पे चोट लग सकती है, या सेफ रहो ताकि एक्सीडेंट वगैरह दुर्घटना ना हो, कभी सर्जरी की ज़रूरत ना पड़े। उसके अलावा इसके इलाज की बात की जाए तो देखो भाई, जितने जल्दी अगर आप इलाज करा लेते हैं, सपोज keloid बन गया है तो वो जल्दी ठीक हो जाएगा। अगर वो मैच्योर हो गया और फिर वो क्या ठीक होने में टाइम लेता है, तो इसका पॉसिबल तो ट्रीटमेंट यही होता है कि भाई उसी keloid के अंदर स्टेरॉइड्स के इंजेक्शन लगाए जाते हैं ताकि वो उसकी ग्रोथ रुक जाए। स्टेरॉइड्स जैसे कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स होता है, जैसे कि ट्राइम्सिलोन होता है, ट्राइम्सिलोन एसेटोनॉइड का इंजेक्शन, इसमें मेरा वीडियो आप देख लेना, वो इसको लगाया जा सकता है इंट्राडर्मल, इंट्रामस्कुलर नहीं लगाता भाई, जब हल्का सा उस keloid के अंदर घुसा के बस थोड़ा सा डाल दिया जाता है। इससे क्या होता है, उसकी जो फाइब्रो ब्लास्टिक एक्टिविटी है वो रुक जाती है, ठीक है, वो रुक जाती है। उसके अलावा बोटॉक्स का इंजेक्शन लगा सकते हैं, बोटुलिनम का, उसको भी लगाया जा सकता है। ये तो होगा इंजेक्टेबल, ये मेडिकल allopathic treatment है, इसके अलावा कोई दूसरा नहीं। तीसरा क्या हो सकता है, लेज़र, लेज़र लाइट से इसको ठीक किया जा सकता है या रेडियोथेरेपी की जा सकती है, तो ये भी ये कंट्रोल हो जाएगा और धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। अब कई लोग कहते हैं एक्सीजन करवा लो, एक्सीजन मतलब कि सर्जरी करा लो। भाई सर्जरी से तो ये हुआ ही था, किसी को सर्जरी थी वहाँ पे टाँके डाले तभी तो ये हो गया, या कोई ऐसा कट लगा तभी हुआ ना। अब उस कट के ऊपर आपने ऐसा keloid बन गया तो उसको आप फिर से सर्जरी से निकलवा नहीं सकते ना। उसके बाद जो keloid बनेगा तो वो बहुत बड़ा बनेगा और वो बहुत परमानेंट बनेगा, ये समझ लो आप। तो सर्जरी कभी नहीं कराना चाहिए, एक्सीजन कभी नहीं कराना चाहिए। उसके अलावा आप घर में विटामिन्स वगैरह मल्टी विटामिन्स खा सकते हो, थोड़ा गर्म पानी से एंटीऑक्सीडेंट ले सकते हो, गर्म पानी से साफ़ कर सकते हो, लैक्टिक एसिड की क्रीम लगा सकते हो, यही सब कुछ कर सकते हो। अगर ये बढ़ गया एक बार तो फिर उसको कंट्रोल नहीं कर पाते, सर्जरी नहीं कराना चाहिए, ठीक है। तो ये होता है keloid. I think आप समझ गए होंगे। समझ में आया तो प्लीज़ लाइक करें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आप देख रहे थे Gyanear, मैं हूं शिवम और मैं मिलता हूं अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।